हेलो वाइज दिस इस मनोज और यूर वाशिंग टेग मनोज गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा हाउ तो सेट एनी सोंगो टोन एजर इन टोन इन यूर आइफोन आइफोन की डिफोल्ट टोन से बोर हो चुके होंगे और अगर आप इने चेंज करना भी चाहते हैं तो यह जातर हमारी प्लेड होती हैं आप देख सकते हैं यह रही सारी हमारी प्लेड टोन से तो गाइस इसी बुड़े में मैं आपसे यही शेयर करूंगा कि आप कैसे इन टोन्स को अपने फोन में सट कर सकते हैं और वो भी फ्र इसके पर क्लिक और फिर यहां से जो भी आपका फेवर्ट सॉंग है आपको उसके पर करना है राइट क्लिक उसके बाद आपको जाना गेट इंफो के अंदर और फिर ओप्शन्स यहाँ आपको इतनी रिम्टोन की लेंथ को रखना है only 30 सेगिंद्स पहले स्टार्ट के पक्टिक एंदन स्टोप रिम्टोन की लेंथ को रखना है only 30 सेगिंद्स यह रहा यह रहा में 30 सेगिंद्स यहाँ जीरो और यहाँ पर 002 उसके बाद ओके उक्ते करने के बाद गाइस आपको उसी जाने को स्लेक्ट करके जाना है फाइल के अप़ यह रहाँ फाइल फिर जाना कंवर्ट के उपर एंदन क्रिएट एसी वर्जिन के उपर करना है क्लिक यह हमारी 30 सेगिंद्स के इंटोन क्रिएट हो चुकी है आप देख सकते हैं फिर आपको इसी इंटोन के उपर करना है राइट क्लिक और फिर आपको जाना है स्वेविन फैंटर में कईस अगर आप मैक यूज स करते हैं एपिल का लट वी उस करते हैं तो आपको जाना है स्वेविन फजिन फैंडर में मए और अगर आप यूज और यह वाली फाइल के उपर करना है red click, और इसे करना है rename, rename, और फिर यहाँ पर सिर्फ हमें, एकी ज़वे R लगाना है, यह रहा आपका last में, A को delete करके R लगाना है, R, और फिर enter करना है, और use .m4r, this is called extension हम इसे बोलते हैं extension उसके बाद आपको इसी .m4r value file को करना है copy copy करने के बाद आपको इसे दक्स्टोप पर करना है paste यह रहा आपको डक्स्टोप पर paste इसे paste करने के बाद आपको फिर से एक बार iTunes को open करना है और उसे ही इसे करने के बाद इसे आपको इस डिलीट करना है, आपका move to trash, इसे डिलीट करना के बाद इसे cancel करना है और जो आपके 30 seconds की file यहां पर बन चोगी थी आपको उसे भी delete करना है, उसे delete करने के बाद, इसे delete, delete करने के बाद आपको जाना है अपने tones के अंबर, यह रही आपके music और यह रहा है, आप Mac यूज़ करते हैं तो आप प्रस करेंगे Command plus O अगर आप Windows का laptop यूज़ करते हैं तो आप प्रस करेंगे Control plus O Control plus O या फिर Command plus O की प्रस करने के बाद ये आप से location के लिए पूचेगा ये रही location उसके बाद करें इस मेरी location है desktop ये file मैंने desktop पर save की है तो फिर आपको इस फाइल को करना है open इसके पर select and then open open करने को बाद आप देख सकते हैं कि यह फाइल हमारी यहापे copy हो चुकी है अगर आपको इस फाइल को अपने phone में copy करना है तो पहले आपको अपने phone को open करना पड़ेगा यह और आप phone उसके बाद tones वाला section आज के लिए बशितना ही कल आप से फिर मुलाकत होगी एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद